नमस्कार दोस्तो क्या आप ट्राविल बुकिंग में काम करते हो जैसे फ्लाइट टिकिट बुकिंग अगर आप फ्लाइट टिकिट बुकिंग का काम करते हो तो भाई आप इस वीडियो को पूरा देखिए क्यूकि इस वीडियो में मैंने तीन साइट के साथ एक साइट का कॉ compare गर के दिखाया है तो आप लोग अगर देखोगे तो आपको पता भी चलेगा और आपको समझ में आएगा कि भाई कौन सी साइड से आपको ज्यादा फाइदा होने वाला है तो वीडियो को पूरा देखिए उसके बाद आपको अगर पोर्टल पसंद आती है तो मेरे साथ contact क मैं आपको पोर्टल के ID पस्वार्ट पोभाइट कर दूंगा अभी मैं आप लोग को टीन साइड में फ्लाइट टिकेट का रेट कॉम्पेर करके बताऊंगा और आप लोग खूदी देखिए गा कि कौन सी साइड में सबसे कमप्राइज में फ्लाइट टिकेट मिलता है तो पहले हम पेटियम में सार्च कर लेते हैं तो आपके सामने शो हो रही है देखिए कलकत्त तो दिल्ली 13 जुलाई को हमने सार्च किया और यहापड जो प्राइस लिस्ट आया है तो अब लोग के सामने यह भाई देख सकते हो यहापड जो लोएस्ट टिकेट है वो 8,260 रु और नीचे जितना आएंगे उतना प्राइस जादा है अब लोग के सामने देख सकते हो अभी में मेक माई ट्रीप में सार्च करके आप लोग को बताऊंगा तो यहापड भी देखिए मैंने कलकत्त तु डिल्ली 13 तारिक को सार्च किया तो यहापड देखिए लोएस्ट प् और फ्लाइट के टाइम भी देख सकते हो अभी जो मेंन साइट जिस साइट के बारे में मैं आप लोग को बताऊंगा और उसका आईडी पासवर्ट आपको अगर चाहिए तो मैं प्रवाइट कर सकता हूँ तो उस साइट में अभी हम देखेंगे कितना प्राइस आता है तो या साथ घंडे वख अच्छा है या या पर दीखेंगे बाईस घंडे वख अच्छा है आप खुद ही बोलिए तो आप लोगों के सामने ही मैंने सार्च किया अभी मैं दूसरे डेट में सार्च करके आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ नेक्स डेट 14 तारीक को इतना प और भी आप देख सकते हो, make my trip में 14 तरीक में ज्यादा है याप और ज्यादा दिखा रही है और अभी हम pay point में दिखेंगे, next day 14 तरीक तो थोड़ा याप और loading ले रही है, wait करते हैं हम देखिए कितना lowest price है, 5,540 रुपे भाई, 2 गंटा 25 मिनिट तो भाई आप लोगों के सामने मैंने प्रूप करके दिखाया, कौन सी portal में सबसे lowest और अच्छा flight मिलता है और इस portal के ID password आप अगर लेंगे, तो आप ticket में extra charge भी add कर सकते हो मतलब आपको पता ही होंगे, अब अगर flight ticket बुक करते हो, तो markup setting बहुत जरूरी है आपके लिए तो पेपोइंट की portal में आपको ओ option मिल जाएगा भाई, आप ticket में extra charge भी add कर सकते हो आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है, information अच्छा लगा है और पेपोइंट की ID password आप अगर लेना चाहते हो, तो मेरे साथ contact करो मैं आपको पेपोइंट की जो flight ticket booking service है वो provide कर दूँगा, तो जल्दी से contact करो, आपको अगर ID चाहिए तभी contact करो बेकार में contact मत करो